Corona virus public health emergency के साथ साथ पूरे वर्ल्ड इकोनॉमी पे एक मेजर थ्रेट बनकर रह गया है। कोविड नाइन्टीन के वजह से ईयर 2020 में भारत के साथ पूरे वर्ल्ड की सोशल और इकोनॉमिक वैल्यू बिल्कुल ठप हो गई थी। एक्टिविटीज़ भी बिल्कुल बंद हो गई थी, जिसकी वजह से भारत में फाइनेंशियल प्रॉब्लम दिन पर दिन बढ़ती जा रही थी। ऐसी भयंकर स्थिति में भी हमारे देश के एमपीज़, पार्लियामेंट, अदर वर्कर्स और सिटीजन ने भी अपनी सैलरी का एक बहुत बड़ा हिस्सा दान में दिया था। इस तरह की भयंकर स्थिति को देखकर लोगों को यही लग रहा था कि क्या अब देश में Financial Emergency लागू होगी, यानी vittiya aapatkal लागू होगा। लेकिन हमारे देश की फाइनेंस मिनिस्टर nirmala sitaraman ने इस बात से इनकार कर दिया था। उन्होंने कहा कि अभी इस बात की ऐसी कोई भी संभावना नहीं है। Hello everyone, I am Varsha Sharma and welcome in knowledge ki udaan. हमारे देश में आज तक एक बार भी vittiya aapatkal घोषित नहीं हुआ है, तो हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं जो ये नहीं जानते कि Financial Emergency क्या होती है, मीन्स vittiya aapatkal क्या होता है, ये क्यों और कैसे लगाया जाता है, इसे लगाने की क्या प्रक्रिया है, इसे लगाने से क्या इफेक्ट होते हैं, हमारे देश के कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा आर्टिकल किसे ये पावर देता है कि वो Financial Emergency यानी vittiya aapatkal को घोषित कर सके, उसे इम्पोज कर सके। तो इन सब क्वेश्चन के आंसर्स के लिए without wasting of time let's start this video. Indian constitution का Article 360 प्रेसिडेंट मीन्स राष्ट्रपति को इस बात की पावर देता है, ये राइट देता है कि वो देश के किसी भी हिस्से में या फिर देश में Financial Emergency इम्पोज कर सकते हैं, उसे लागू कर सकते हैं। अगर राष्ट्रपति इस बात से सेटिस्फाई है कि या फिर उसे लगता है कि देश का कोई ऐसा हिस्सा या फिर देश में कहीं भी फाइनेंशियल कंडीशन और इकोनॉमी ठीक नहीं है और उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो वो केंद्र की सहायता से वहाँ पर Financial Emergency को घोषित कर सकता है, उसे लागू कर सकता है। लेकिन 1978 के 44th Constitution Amendment Act में इस बात का प्रावधान दिया गया था कि सब Supreme Court India के प्रेसिडेंट की किसी भी satisfaction को रिव्यू कर सकता है, मीन्स उसकी समीक्षा कर सकता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि vittiya aapatkal मीन्स Financial Emergency कब तक के लिए और कैसे लागू की जाती है। जब भी राष्ट्रपति Financial Emergency को देश में इम्पोज करते हैं, उसे लागू करते हैं, उसकी घोषणा करते हैं, तो उसके 2 मंथ्स के यानी 2 महीने के अंदर अंदर इसे लोकसभा और राज्यसभा संसद के दोनों सदनों से अप्रूव कराना होता है। एक बार संसद के दोनों सदनों से जब ये पास हो जाता है, अप्रूव हो जाता है, तो एक अनिश्चित काल तक के लिए देश में Financial Emergency लागू कर दी जाती है, जबकि राष्ट्रपति के द्वारा इसको दोबारा ना हटाया जा सके। राष्ट्रपति ही है, मीन्स प्रेसिडेंट ही है, जो एक बार Financial Emergency लगाने के बाद उसे दोबारा हटा सकता है। इसकी भी दो कंडीशंस होती हैं। पहला, इसके मैनेजमेंट के लिए कोई निश्चित टाइम पीरियड डिसाइड नहीं है, और दूसरा, Financial Emergency को इंक्रीज़ करने के लिए, उसे आगे बढ़ाने के लिए दोबारा उसे पार्लियामेंट के अप्रूवमेंट की कोई ज़रूरत नहीं होती।
और राष्ट्रपति एक बार इसका अनाउंसमेंट करने के बाद जब चाहे उसे रद्द कर सकते हैं। इसके लिए भी उन्हें पार्लियामेंट के अनाउंसमेंट की ज़रूरत नहीं होती। अगर राष्ट्रपति को ऐसा लगता है कि अब देश में Financial Emergency की ज़रूरत नहीं है तो वो उसे अप्रूव किए बिना ही रद्द कर सकता है। अब हम जानेंगे कि देश में जब Financial Emergency इम्पोज हो जाती है तो इसके क्या-क्या इफेक्ट होते हैं। Financial Emergency के लागू हो जाने के बाद केंद्र की पावर और उसके राइट्स बढ़ जाते हैं और वो किसी भी स्टेट को कोई भी तरह के कोई भी फाइनेंशियल ऑर्डर्स दे सकते हैं। नंबर टू, कोई भी बिल अगर मनी बिल हो या फाइनेंशियल बिल हो तो उसे राष्ट्रपति की रजामंदी के लिए रोक दिया जाता है। नंबर थ्री, स्टेट में काम करने वाले लोग एम्प्लॉयज़ की वेतन यानी उनकी सैलरी और अदर एड्स को भी घटा दिया, मीन्स रिड्यूस कर दिया जाता है। कुछ ऐसे पोस्ट के लोग हैं जिनकी सैलरी को रिड्यूस करने के लिए राष्ट्रपति खुद निर्देश देते हैं, जैसे सोशल वर्कर्स, हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट्स के जजेस। तो इस तरह से हम ये देखते हैं कि Financial Emergency के लागू होने के बाद सारी पावर्स केंद्र के हाथ में आ जाती है और वो स्टेट्स को निर्देश देते हैं कि उन्हें किस तरह से वर्क करना चाहिए। इससे पहले भी सन 1991 में देश पर इकोनॉमी का बहुत बड़ा संकट आया था, लेकिन तब भी देश में नेशनल इमरजेंसी लागू नहीं हुई थी। तो सरकार को ये सोचकर भी सोच समझकर फैसला लेना चाहिए, उन्हें ये सोचना चाहिए कि उनकी हर परिस्थिति में पूरा देश उनके साथ खड़ा हुआ है। सो आज की वीडियो में देश में जो भी डिस्कशन हो रहे हैं हमने उन्हें टेक्निकली डिस्कस किया ताकि आप लोग और ज़्यादा अवेयर हो सके और कोरोना वायरस के इकोनॉमी इम्पैक्ट और देश में लगने वाली Financial Emergency के बारे में भी जाना कि इस Financial Emergency के लगने के कितने चांसेस हैं। सो आई होप कि ये वीडियो देखने के बाद आप Financial Emergency से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं उनसे क्लियर हो गए होंगे। सो, इसी तरह की लॉ से रिलेटेड इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट वीडियोस देखने के लिए Subscribe करें आवर यूट्यूब चैनल knowledge ki udaan. Learn something new, something different by knowledge ki udaan. Thank you so much.